मधिप्रदेश में दिन बदिन रेट के मामले बढ़ते ही जा रहे हैं। प्रदेश के कटनी जिले से एक के बाद एक चार दुशकर्म के मामले सामने आए हैं। जहां प्रदेश की सरकार महिलाओं के लिए कानुन विवस्था की बात करती है। वहीं हर दिन बेटियों के साथ हो रहे दुशकर्म के मामले तो कुछ और ही धर्शाते हैं मधिप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवरास सिंग की भांजियां अब खुद को सुरक्षित महसूस नहीं कर रही दो दिन पहले ही कटनी के बढ़वारा थाना छेत्र के भदावर गाव में सोतेले पिता के अपनी बेटी के साथ दुशकर्म करने का मामला सामने आया था तो वहीं एक हफते में रेट की चौथी घटना सामने आई है हाली में शहर के तीन थानों में दो नाबालिक और दो यूवतियों के साथ दुशकर्म के मामले दर्ज किये गए हैं छेत्र में लगाता चौथा ऐसा मामला होने की वज़ा से बच्चियों में काफी डर का माहौल है लेकिन प्रशासनिक तौर पर जिस तरह से दुशकर्म के मामले से निपटने के लिए कानूनों की बात की जाती है वे नाकाफी नजर आते हैं ताजा मामले में पुलिस ने आरोपी को गिरफतार कर लिया है थानरगनात नगर से एक मामला आया था जिसमें फरियादिया ने रिपोर्ट लिकाई है कि उसकी नवालिक बच्ची जो है कल दिनांग पांच नो बाइस को साम साथ बचे घर पे अपनी बच्ची को छोड़ करके वो पास की दुकान में समान लेने गई थी जब लॉट रही थी तो अपनी बच्ची की आवास सुने घर को दर्वाजा खोल के देखा तो दर्वाजा अंदर से बंद था तो उसने देखा दर्वाजे की निशे से जहां करके देखा तो मुहले का एक लड़का जिसे वो जानती है फर्यादिया चंदल मंसकार नाम का वो उसकी नबालिक बच्ची के साथ कपड़े हटा करके उसके उपर लेंगी खमला कर रहा था जो फर्यादिया की रिपोर्ट पर महिलत आने में अपराद पंजी बद किया गया है 12376 AB 345 पासकО नियम के तहब और लड़की का मुलाजया कराया गया है चूंकि बच्ची का मुलाजया से मच्ची छोटी होने से उसके मुलाइजा के लिए जबलपूर मेडिकल कारेज जफर किया गया था जहां उसका मेडिकल कराया कराया गया है और पुलिस आरोपी जो है पुलिस की गिरक्त में है और उसके उनसार कारवाही की जा रही है एलन्सी टी कूप चूस था बेस्ट वी थे बेस्ट फर द्मिश्ट सेविप्स गूल 744 0777 111 Ravindranath Tagore University अपिनेर्स एंसकिल देवेल्पमन उसकारी जब तेरी एंसीर्ड बिवेल्पर्शन। प्रेमियर स्किल बेस्ट उनिवर्सिटी रबिन्टना तगो उनिवर्सिटी आप देख रहे हैं दखल निवर्सिटी